नमस्कार दोस्तों, khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे chabhi kathi का तीसरा दृश्य। ये पार्ट टू है, वीडियो का पार्ट टू है। पार्ट वन में पहला दृश्य और दूसरा दृश्य है, उसके पहले लेखक परिचय है। दो वीडियो अपलोड हो चुका है, ये तीसरा वीडियो है। हम लोग आगे बढ़ते हैं, आज क्लास शुरू करते हैं। तीसरा दृश्य, ठीक है। यहाँ पे क्या कहता है, बाबा। बाबा कौन थे? बाबा कौन थे? आइए चलते हैं, हम लोग देखते हैं बाबा कौन थे। बाबा हैं गांव का एक बूढ़ा, ठीक है, गांव का एक बूढ़ा आदमी है, वो बाबा है। पात्र इसमें क्या बोलते हैं ये बाबा? आजकल तोहनी जुआन छोड़ा सब हमिन हमनी के कुछ बुझबे नहीं कर रहा। बोल रहे हैं कि आज तो कल तुम लोग जो जवान लड़का लोग है, हम लोग को कोई बुझ, कुछ बुझता ही नहीं है, क्योंकि ये बूढ़ा हो चुके थे। आ, हम लोग को कोई कुछ समझता ही नहीं है। हमनी ऐसी रोदे चूल नहीं पकवल ही रे, जाने एहे उम्री कते कते की नहीं देखली। मतलब हम लोग का जो चूल मतलब बाल, ठीक है, रोज मतलब धूप, हम लोग अपना बाल जो है धूप में नहीं पकाए हैं। हम लोग का बाल जो है सफ़ेद हो गया है, ये धूप में नहीं हुआ है, अनुभव है। इसी उम्र में, है ना, यही उम्री मतलब इसी उम्र में कितना कितना और क्या क्या नहीं देखे, कते कते और की नहीं देख ली, मैंने क्या क्या, कितना कितना और क्या नहीं देखे। कते लोग उजर गेला, कते बन गेला, कितना आदमी उजड़ गया, ठीक है, कंगाल हो गया, और कितना बन गया, कितना आदमी बन गया। नाती आर की की देखला बाबा? नाती पूछता है और क्या क्या देखे बाबा? नाती मतलब क्या, बाबा का नाती। बाबा सुना थिर होए के सुना, हम तोरा दुनियादारी बात सुनवही, पोथी लिखल ई गुला नाय पेबे, के एते खोल के लिखतो, ई गुला हमर ऐसा बूढ़ा पुरनिया ठीने पेबे। मतलब कह रहा है सुनो, ध्यान से सुनो, स्थिर होके सुनो, है ना, स्थिर होके सुनो, हम तुमको दुनियादारी का बात सुनाते हैं। पोथी लिखल मतलब किताब में लिखा हुआ ये सब बात नहीं मिलेगा, ई गुला मतलब ये सब बात नहीं मिलेगा। के एते खोल के लिखतो, इतना विस्तार से कौन लिखेगा, ई गुला हमर ऐसा बूढ़ा पुरनिया ठीन पेबे। मतलब ये सब बातें जो है मुझ जैसा बूढ़ा या पुराना आदमी के पास ही मिलेगा। ठीन मतलब, ठीन मतलब पास में, उसके औकर ठीन मतलब उसके पास। एग्जाम्पल है नाती, हाँ बाबा, कालू राम के की भीख मांगते मांगते हियाँ आयल हलै तो तुरते एते बड़ा धनी कैसे भय गेल? तो नाती पूछते हाँ बाबा, ये कालू राम तो यहाँ भीख मांगते मांगते आया था, तो इतना जल्दी इतना धनी कैसे बन गया?
भीख मांगते आयल हले धनी कैसे भय गेल, धनी कैसे हो गया। बाबा ओहटो सुन सुनवही रे बोका, जाने पहिल जे दिन उ हियाँ आयल हले देही लुगा नाय हलक, सड़क धारे भूखे प्यासे आयल एगो गाछ तरे बैसल। ठीक है, सुनो, अरे वही सुनाएंगे रे बुड़बक, बोका मतलब बेवकूफ़ ऐसा आदमी, ठीक है, बोका मतलब बेवकूफ़ होता है। जाने हैं जिस दिन वो पहले यहाँ आया था उसके शरीर में कपड़ा नहीं था, देही लुगा मतलब शरीर में कपड़ा नहीं था, और सड़क किनारे भूखे प्यासे आया था और एगो पेड़ के नीचे बैठ गया था। भूखे प्यासे आया था और एक गाछ तरह बैसल मतलब पेड़ के नीचे बैठ गया, गाछ मतलब पेड़ होता है। जेठ महीना के दिन, जेठ का महीना था, काफी धूप थे, लू चल लुक चल हले, भूखे लोकटा झमर गेल। ठीक है, लू चल रहा था, गर्म हवा चल रहा था और आदमी जो था वो आदमी था जो भूखे बेहोश जैसा हो गया। ठीक है, शरीर में उसका जान नहीं रहा, कमजोर हो गया था, झमर गया, मान ली बेहोश हो गया। हमनी दौड़ा दौड़ी कर पानी थपा थपी कर ली, खेली पियली, तकर बादे तबे होश आयल। ठीक है, बोले हम लोग दौड़ा दौड़ी करके पानी उसको दिए, पानी से धोए पोछे, पानी थापे उसको और खिलाए पिलाए, उसके बाद उसको होश आया। महतो सब काड़ा बगाल गोरखिया रखलथिन, तकर बाद धीरे धीरे दू तीन बछर सनसनाए उठला। दिन भर तो महतो काट टकर आ राती मेड़े बयारे खेती धान। इसके बाद जो है वो वहाँ महतो लोग, मतलब क्या महतो क्या होता है, महतो गांव का मुखिया लोग होता है या फिर थोड़ा धनी आदमी रहता है। ठीक है, वो लोग काड़ा बगाल, मतलब काड़ा बगाल क्या होता है, काड़ा मतलब होता है भैंस, भैंस, भैंस या भैंसा। ठीक है, उसको रखवाली करने के लिए, चरवा, चरवाने के लिए चरवाहा के रूप में, गोरखिया चरवाहा, ठीक है, रख लिया। उसके बाद धीरे धीरे वो दो तीन साल बाद जो है सनसना के उठा, मतलब बहुत फुर्ती से वो आगे बढ़ा। दिन भर महतो का घर में रखवाली करता या फिर चरवाहा करता और रात में बहियारे खेत धान, मतलब रात में जाके खेत का धान का जो खेत होता था उसकी रखवाली करता था। अब अब सूदे टाका लगबे लागलक, भौरी करे लागलक। अब जो है वो सूद में टाका रुपया लगाने लगा, मतलब इंटरेस्ट पे दस रुपया देंगे हम पचास परसेंट इंटरेस्ट लेंगे, इस तरह का करने लगा और उसका उगाही करने लगा। पाँच बच्छर भैते भैते तो दुकानदार बन गया और आज देखे हैं कि गहगही। और पाँच साल होते होते वो दुकानदार बन गया और आज देख रहे हो कितना उसका चल चलती है, कितना उसका गर्मा गर्मी है। ठीक है, ये हो गया तीसरा दृश्य खत्म। चौथा दृश्य है, शंभू अब कहाँ जाए, जब कहीं जा रहा था ना वो माँ से विदा लेके कि हाँ जा रहा देखते हैं कहीं काम मिल जाएगा तो। अब बोलते हैं अब कहाँ जाए, एते बड़ा धनबाद किंतु जानल सुनल एगो लोग नाय जकर ठिन डढ़ाए के दूगो बात करी। बोलते हैं अब कहाँ जाएं, इतना बड़ा धनबाद है लेकिन कोई भी जाना सुना हुआ एक भी आदमी नहीं है जिसके पास खड़ा होकर दो बात कर सके। ठीक है, जकर ठीन मतलब जिसके पास, डराए के मतलब खड़ा होके दो को बात कर सकें। किंतु राती जागल है चौधरी जी ना, वो तो अब देहात दिए तकियो नहीं देखता। क्या बोला ये, किंतु राती जागल है चौधरी जी ना, ना वो तो अब देहात दिए तकियो नहीं देखते। एगो बेचारा बावर्ची है जे काबलिक भात पकवे। ठीक है, ये कुछ सोच रहा है अपना कि रात जगा हुआ है चौधरी जी, वो गांव के देहात की ओर ताक देख घूम के भी नहीं देखेगा, मुड़ के भी नहीं देखेगा। ठीक है, एगो बेचारा बावर्ची है जो काबली का भात पका रहा है, किंतु ओकर अपने ठीक ना है, मने मने आर काहे देरी करी। ठीक है, ये सोच रहा है, किसी को याद कर रहा है कि उसके पास, किंतु ओकर अपने ठीक नहीं, मैंने जिसके बारे में बात कर रहा है ये कौन, ये बेचारा बावर्ची जो है उसके बारे में बात कर रहा है कि वो तो अपने ठीक नहीं है, हम क्यों देरी कर रहे हैं। चली टिसने रात काटी, टिसने मतलब क्या, स्टेशन। ठीक है, चलो स्टेशन में रात काटेंगे, रात गुजारेंगे। किंतु सिपाही से बेसी तंग तो हमरा हमारी पेट कर रहा है, मतलब सिपाही से ज़्यादा ज़्यादा परेशान तो हमको हमारा पेट कर रहा है, भूखे है बेचारा। आज बेचारा के कुछ ना दिल ही, आज पेट में कुछ नहीं दिए हैं। अब तो पेट के जलन ना सहल जा है, अब जो पेट का जलन है वो बर्दाश्त नहीं हो रहा है, भूखे से भूख से पेट जल रहा है। भला गोटे दिन पानी पी पी ही, मतलब भला पूरा दिन जो है सिर्फ पानी पी के हैं। आज मांगे होते, आज मांगना पड़ेगा, मांग के खाना पड़ेगा। केकर से मांगी, किससे मांगेंगे, के हमार ऐसा जवान लोग के भीख देता, मुझ जैसे जवान आदमी को भीख कौन देगा। झूठे दूगो बात कहतो कहता, पासो ऐसा कुछ ना जकरा बेचिए, पाकिटे कलमटा देखे है हाथ करे हाथे कैसे। झूठे मतलब जाएंगे मांगने के लिए, बोलेगा अरे इतना हट्टा कट्टा आदमी काम नहीं कर सकता है, झूठे दो बात सुना देगा, और मेरे पास तो कुछ है भी नहीं जिसको बेचेंगे। उसके पैकेट में, पाकिटे पैकेट में एक पेन है जिसको हाथ में लेके देखता है। ठीक है, और बोलता है हमार प्रिय कलम, एकर से तो हम बीए पास करल ही, ई हमर बंधु एकरा बेचे होत। कहते कलम मेरा प्यारा कलम है, हम इसी से तो बीए पास किए हैं और ये हमारा मित्र को, बंधु को बेचना होगा।
एकर हम नाय बेचब, इसको हम नहीं बेचेंगे। आज भीख मांगे होत किंतु आज हम लाचार प्राण बचवे है हत। मतलब भले हमको आज भीख मांगना पड़ेगा लेकिन हम इस लाचार प्राण को बचाएंगे। किसको? कलम को। माय आशा लगाए के बैसल होती, देवी देवता मनवा होती। माँ जो है उम्मीद लगा के बैठी होगी और देवी देवता को मना रही होगी, दुआ कर रही होगी कि बेटा मेरा गया है, कुछ कमा के लाएगा, कुछ करके आएगा। कुछ आगू चल जा है, थोड़ा आगे बढ़ता है। ये था चौथा दृश्य, वो खत्म होता है। अगला है पांचवा दृश्य, छोटा छोटा दृश्य है, जल्दी खत्म हो जाएगा। <clears throat> पढ़ते हैं हम लोग। पांचवा दृश्य है एक दुकानदार ठिन, मतलब एक दुकानदार के सामने वो खड़ा है, ठीक है, और बात हो रहा है। क्या बात हो रहा है? भाई एक सवाल है। राधो, राधो दुकानदार है। सवाल बवाल रात में नहीं, और तुम्हारे जैसा हट्टा कट्टा आदमी को को सवाल कहते शर्म नहीं आती है। हिंदी बात कर रहे लोग कि भाई एक सवाल है। राधो बोलते सवाल बवाल रात में नहीं, और तुम्हारे जैसा हट्टा कट्टा आदमी को सवाल कहते शर्म नहीं आ रहा है। शंभू, कुछ पहले तक शर्म आती थी, संकोच होता था, किंतु अब नहीं। बोलते हो कि कुछ पहले तक शर्म आ रही थी, संकोच भी हो रहा था, लेकिन अब नहीं हो रहा है। काहे? तो रतिराम यहाँ बोल रहा है। रतिराम कौन है? तो राधो भी शहरी युवक है और रतिराम भी शहरी युवक है। स्टेशन जहाँ खड़ा है दुकान के सामने, वहाँ बात हो रहा है। <clears throat> Ratiram जो सामने खड़ा था बोल, बोलो जी क्या बात है? शंभू, बात कुछ नहीं साहब, आज दिन भर कुछ खाया नहीं, भूख से देह थर थर कर रही है, खड़ा नहीं रहा जा रहा है। मतलब बात कुछ नहीं है साहब, आज दिन भर कुछ नहीं खाए हैं, भूख से शरीर जो है वो थर थर कर कांप रहा है, खड़ा भी नहीं रहा जा रहा है, इतना कमजोरी लग रहा है। राधो पूछता है, कहाँ घर है जी, इस जिले के लगते हो, इसी जिले के लगते हो? बोलते हैं हाँ, कहाँ घर है तुम्हारा, इसी जिला के लगते हो, धनबाद जिला के लगते हो? शंभू, हाँ बाबू मैं इसी जिले का रहने वाला हूँ। शंभू कहता है हाँ बाबू मैं इसी जिले का रहने वाला हूँ। तो राधो पूछता है, इस जिले के लोग बड़े कोढ़ी होते हैं, आलसी होते हैं, आज घर में खाना है तो काम ही नहीं करेंगे तो दुख भोगेगा कौन? ठीक है, कहता है इस जिला का आदमी, मतलब धनबाद का आदमी बहुत कोढ़ी है, मतलब कामचोर है। ठीक है, जो काम नहीं करता है ना उसे कोढ़ी कहते हैं। आलसी हो, आलसी होते हैं, कोढ़ी होते हैं, आलसी होते हैं। आज घर में खाना है तो काम ही नहीं करेंगे तो दुख भोगेगा कौन? मतलब आज घर में खाना है तो खा के रह जाएंगे, ये नहीं कि खाना है तो खा के काम करने चले जाएंगे, कल के लिए कुछ उपाय करके लाएंगे, ये नहीं करेगा तो दुख कौन भोगेगा? हम तुमको काम देते हैं, पैसा चाहिए? बोलते हम तुमको काम देते हैं, चाहिए पैसा तो उठाओ उस गांठ को, चलो स्टेशन जाएंगे, इतने पैसे में तो मैं टिकट कटा सकता हूँ, किंतु तेरे लिए पैदल चल लूँगा। कहते ठीक है, हम तुमको काम देते हैं, वो गठरी उठाओ, ठीक है, गांठ है उठाओ उसको और चलो स्टेशन, इतना पैसा मैं टिकट ले लूँगा, टिकट ले सकता हूँ, लेकिन चलो तुम्हारे लिए मैं पैदल चल जाऊँगा और पैसा तुमको दे दूँगा।
तो बोलता है शंभू, क्षमा करेंगे बाबू, आपने इस जिले के भिखमंगा को देखा है, यहाँ भी आदमी रहते हैं, लेकिन अच्छा बाबू आपने बड़ी कृपा की है, यदि मुझे चार आने पैसा दे दे तो मैं कुछ खा लूँ और लेकर चलूँ। तो ठीक है बाबू, वो बोलता है माफ़ कीजिएगा, लेकिन आपने यहाँ के भिखमंगा लोगों को देखा होगा, लेकिन यहाँ भी आदमी रहते हैं, ठीक है, यहाँ भी आदमी रहते हैं। लेकिन कुछ बोलना चाह रहा था, बोलते बोलते रुक गया और बोलता है अच्छा बाबू आपने बड़ी कृपा की है, आपने जो मुझे काम दिया इसके लिए आपने बहुत कृपा की है, यदि मुझे चार आने पैसे दे देंगे तो मैं कुछ खा लूँ और लेके चलूँ, कि भूख लगी है, चार पैसे दे दीजिए चार आना तो मैं कुछ खा लूँगा, उसके बाद ये सामान लेके आपको पहुँचा दूंगा। तो राधो बोलता है और भाग गया तो, पैसा लेके खा के भाग गया तो? शंभू अच्छा बाबू चलो, माय गॉड हे भगवान कहते हुए उठाने लगता है, ठीक है। बोलते वो पूछता भाग गया तो, तो बोलते चलो अच्छा ठीक है छोड़िए, हे भगवान माय गॉड हे भगवान कहते सामान को उठाता है। तो रतिराम पूछता है तुम पढ़ा लिखा आदमी मालूम होते हो जी, मतलब तुम जो है पढ़ा लिखा मालूम चलते हो। शंभू बीए पास हूँ बाबू। अरे बीए पास हैं हम, ग्रेजुएट हैं। रति ऐसी बात, ऐसी बात, आओ मेरे साथ, छोड़ दो गठरी, देखो जी कल से हमारे स्कूल में काम कर लो तो दो सौ रुपये लो, दो सौ रुपये, इन्हें घर भेज दो, अभी जब तक रहने का बंदोबस्त नहीं हो जाता है तो हमारे स्कूल में ही रहो, मैंने होटल वाले से कह दिया है, ठीक है। अब इसको ये काम दे देता है, बोलता है छोड़ो और तुम गठरी छोड़ो और चलो हमारे स्कूल में काम करेगा, लो दो सौ रुपया लो, अपना घर भेज दो, ठीक है, और अभी से जब तक रहने का बंदोबस्त नहीं होता है तब तक स्कूल में ही रहना, मैंने होटल वाले से कह दिया है, ठीक है। दोनों वहाँ से चले जाते हैं, रतिराम और राधो चल जाते हैं वहाँ से। ये पांचवा दृश्य खत्म होता है। अगला है छठा दृश्य, सिक्स सीन, छोटे छोटे है ना। इसमें कौन है? कालू राम और संतू। कालू राम कौन है, संतू कौन है? कालू राम हाँ साहूकार है, जमींदार है, और संतू कौन है? तो कालू राम का लठैत है, एक सिंह जी भी है जो उसका लठैत है, ठीक है। कालू राम बोलता है जो तो मंगला के डायकन धान काटल मारल भय गेल, किंतु हमर टका कोनो चिंता नहीं। तो अपने कालू राम बोलता है कि जाओ मंगला को बुला कर लाओ, डायकान मतलब बुला कर लाओ, ठीक है, डाकना मतलब बुलाना, बुला कर लाओ। धान का, धान काटल मरल मतलब धान को ला के उसको पुआल अलग कर लिया, धान अलग कर लिया, ठीक है, वो सब कर लिया है, लेकिन हमारे रुपया का कोई चिंता नहीं है, हमको देने का वो कुछ नहीं कर रहा है। घरे नहीं रहतो तो ओकर बेटा कह दी है, घर में अगर नहीं होगा उसके बेटा को बोल देना एले पठाए दे, मतलब आएगा तो वो यहाँ भेज देगा। हम बेस बेस कह के छोड़ दही तो फूल फूलल जाही, माने हम उसको अच्छा बोल के छोड़ दे रहे हैं तो वो मोटा रहा है, भाव खा रहा है।
संतू, अच्छा मालिक। इतने में श्रीपति का प्रवेश होता है। ठीक है, श्रीपति कौन है? श्रीपति, जोहार मालिक। वाक्य बोलता है जोहार मालिक। श्रीपति एक ग्रामीण है, वो आके बोलता है जोहार मालिक। कालूराम, श्रीपति आए बहुत दिन बाद एले। वो बोलता है <clears throat> देख के श्रीपति को, श्रीपति आए बहुत दिन बाद। श्रीपति, हाँ मालिक, आजकल घरे ना रहे ही तभी तनी आवा जावा कम होवे है। बोलता है हाँ मालिक, आजकल घर में नहीं रहते हैं, इसीलिए तभी माने इसीलिए थोड़ा तनी मतलब थोड़ा आना जाना कम होता है। कालूराम, आर चासबास और खेती वगैरह कर रहा है कि नहीं? श्रीपति, भतीजा टा करो है, मतलब भतीजा जो है वो करता है खेती, चासबास वही करता है। कालूराम, तो आज ई दिख कैसे है, माने आज इधर कैसे, ई दिख है ना, ई दिख मतलब इधर, आज इधर कैसे? श्रीपति, थोड़े टाका चाहिए मालिक, भतीजा टाक बियाह देवे, कि थोड़ा रुपया चाहिए था, भतीजा का शादी देंगे। कालूराम, जरूर जरूर, हम ई काम में बाधा नहीं देबो। हाँ हाँ काहे नहीं, हम इस काम में बाधा नहीं देंगे। इटा तो तोर आपन घर जत, घर जितना चाहिए ले जाओ, कि ये तुम्हारा अपना घर है, जितना चाहिए ले जाओ। तो है काहे गाँव में ककरा ककरा नहीं दिल ही, तनी सोच के पछे आगवो कुछ बाकी हो ना। ठीक है, तुम ही क्यों गांव में किसको नहीं दिए हैं? थोड़ा सोचता है, बोलता है अच्छा पहले का भी कुछ बाकी है ना, पहले का भी कुछ बाकी है ना। श्रीपति, नाय मालिक, हम छदाम छदाम वसूल कर दिल ही। कि नहीं मालिक नहीं, हम एकदम कोड़ी कोड़ी जो है छोट जितना कम से कम रुपया हो सकता है सारा वसूल कर दिए हैं। कालूराम, वसूल कराए खसिया नाय दल हवे, हम तखनी कह दल हियो एगो खस्सी लगतो। अच्छा वसूल करके तुम खस्सी नहीं दिया होगा, हम तुम्ही को बोल दिए थे कि ख-, खस्सी देना होगा, नहीं तो खाता नाम चढ़ले रहतो, नहीं तो रजिस्टर में नाम चढ़ा रहेगा। ठीक है, तुम खस्सी नहीं दिया था। श्रीपति, नाय मालिक उठा नाय पारबो, कि नहीं मालिक हम खस्सी देने नहीं सकेंगे, वो हम नहीं सकेंगे। उठा मतलब वो है ना, वो हम नहीं सकेंगे। कालूराम, नाय कहला कैसे चलतो, हमने एहटे, हमने एहटा तो लाभ, तो नहीं करने से कैसे चलेगा, हम लोग का यही तो लाभ है, हम लोग जो पैसा देते हैं हम लोग वही तो लाभ है। बाहर दिखे देख के, रे फेकरा सादा कागज टिप ले ली है तो, किसी को बोलता है रे फेकरा इसका वाइट पेपर में इसका अंगूठा ले लो, टिप ले लो। फकरा आवे है और चार पांच गो सादा कागज ले ले है, चार पांच वाइट पेज में इसका अंगूठा का निशान ले ले है। श्रीपति, कते टिप ले बाबा, कितना टिप लीजिएगा, कितना अंगूठा लीजिएगा। कालूराम, हमें तो आर बेईमानी नहीं करे हियो, बोलता हम तो बेईमानी नहीं करते हैं। श्रीपति टका टका टके गाठी बांधे हैं और राम राम कह के जा है। अच्छा, कुछ पैसा उसको दे देता है, उसको लेके अपना गठरी में बांधता है और राम राम कह के वहाँ से चला जाता है। पैसा मांगने आया था ना। कालू राम मने मने आवरी बेटा हीरे टाई बड़ी दिन आय खल। अच्छा, आवरी मतलब आवरी बेटा हीर टाए बड़ी दिन से आए खल, मतलब ये जो आया है बेटा का हीर में बहुत दिन से नज़र था, अब तो ले लेंगे इससे। ठीक है, हीर क्या होता है जानते हैं? हीर होता है बड़ा सा खेत, बहुत बड़ा खेत होता है। ठीक है, धान लगता है, फसल उसमें होता है, ये हीर होता है। इसका नज़र था उस पर, अब मौका मिल गया इसको, टीप तो ले लिया है वाइट पेज में, अब बस अपना कर लेगा उसको। अगला है सातवां दृश्य। ठीक है, कालूराम जनता के संग। कालूराम जो है जनता के साथ बैठा हुआ है, कुछ बातचीत हो रहा है, देखते क्या लिखा है। कालूराम, भाई साहब हम मुखिया खातिर डराइल ही, हम आशा करे तोहनी हमरा वोट दे के जितेबे, जनता के सेवा ओहे करे पारे जकर ऊपर लक्ष्मी माया कृपा है। बोलता है कि भाई साहब हम मुखिया के लिए खड़ा हुए हैं, डराइल ही मतलब खड़ा हुए हैं मुखिया के चुनाव में, और हम आशा करते हैं कि आप लोग हमको वोट देकर जिताएंगे। आशा के तोहनी हमरा वोट देके जितेबा। ठीक है, तुम लोग हमको वोट देके जिताएगा। जनता की सेवा वही वही कर सकता है जिसके ऊपर लक्ष्मी माँ का कृपा है। जनता का सेवा वही कर सकता है जिसके ऊपर लक्ष्मी माँ का कृपा है, शंकर बाबा का आशीर्वाद है। वो की सेवा कर जकर घर चुटरी गिरला राम राम करे, वो क्या सेवा करेगा जिसके घर में कोई चूहा भी गिरेगा तो वो चिल्ला के भागेगा। चुटरी, चुटरी क्या होता है? छोटा सा चूहा। ठीक है, चुटरी मतलब छोटा सा चूहा। हमर की गुण है कि नाय उटा तोहनी सभिन बेस से जाना है, मतलब मेरा क्या गुण है क्या नहीं है वो तुम लोग आप लोग अच्छे से जानते हैं। हम कैसन, हमर दिल कैसन, कते उदार कते दया भाव भरले तोहनी क्या कहे नाय हत तो। मतलब हम मेरा दिल में हम कैसे हैं, मेरा दिल में कितना उदारता है, कितना दया भाव भाव भरा हुआ है, ये और तुम लोगों को बोलने का जरूरत नहीं है, तुम लोग सब जानता है। जादू प्रतिवादे बैसल एखन तो मुखिया भेले एक एक सौ तो नाय एक एक दशा बाबा मुखिया कहा, सरपंच कहा, एमएलए कहा, पीएम कहा, सब अपन पेट भरत, जनता ककरो चिंता नाय करत। देखिए यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि प्रतिवाद होता है जब ना, मतलब जब विपक्ष में रहता है तो अच्छा अच्छा बात बोलता है, लेकिन जैसे कोई चाहे कोई मुखिया बन जाए, चाहे सरपंच बन जाए, चाहे एमएलए बन जाए या एमपी बन जाए, सब अपना पेट भरने में लग जाता है और जनता का चिंता कोई नहीं करता है, जनता का चिंता कोई नहीं करता है। ठीक है, ये था सातवां दृश्य। अब ये है आठवां दृश्य, छोटा सा ही पढ़ लेते हैं और ये वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। ठीक है, आठवां दृश्य है रतिराम। रतिराम कौन है? रतिराम है वो शहरी युवक, ठीक है, रतिराम और राधो, है ना। शंभू, बाबू आप कविता भी करते हैं, कल रात आपने गजब की कविता पढ़ी, मैं अवाक रह गया। रतिराम कहता है शंभू बाबू आप कविता भी करते हैं, कल रात आपने गजब का कविता पढ़ा, मैं तो अवाक रह गया, इतना अच्छा कविता कहाँ से लिखे। शंभू, धन्यवाद सेठ जी, अच्छा हुआ आपसे भेंट हो गई। कवि सम्मेलन से वापस आने के बाद मैं तय किया है कि अब नौकरी नहीं करूँगा, मैं गाँवों में जाऊँगा और जनता जनार्दन का सेवा करूँगा। ठीक है, अभी शंभू जो है कवि बन गया है और कवि सम्मेलन से गया था, वहाँ से लौट के आ रहा था, तो अपने सेठ को बोलता है कि अच्छा वहाँ से मिल गए, मैं नौकरी नहीं करूँगा, अब मैं गांव-गांव जाऊँगा और जनता का सेवा करूँगा, जनता जनार्दन का सेवा करूँगा। रति, यह क्या बक रहे हैं आप, यह क्या बक रहे हैं आप, आप क्या बोल रहे हैं। शंभू बाबू, आप जैसा योग्य शिक्षक पाकर मैं अपने स्कूल का भाग्य सराहता हूँ, किंतु आज यह क्या बक रहे हैं आप। ठीक है, अभी टीचर था इस, उसके स्कूल में, तो बोलता अभी क्या कह रहे हैं आप, जैसा योग्य शिक्षक मिलकर पाकर मैं इस, मैं अपने स्कूल को भाग्य सराहता हूँ, मतलब मेरे स्कूल को भाग्य अच्छा है कि आप शिक्षक मिले हैं, किंतु आज आप ये क्या कह रहे हैं। शंभू, ना सेठ जी मैं पागल नहीं, नहीं सेठ जी मैं पागल नहीं हूँ, मैं ठीक ही कह रहा हूँ, मुझे गांव पुकार रहा है, मुझे गांव जो है वो बुला रहा है, गांव भूख प्यास से प्यास से तड़प रहा है, मुझे बुला रहा है, मुझे जाना ही पड़ेगा, किंतु मैं ऋणी हूँ, आपने मुझे मुसीबत के समय मदद की, शरण दी है, यह मैं नहीं भूलूंगा। अच्छा सेठ जी मुझे क्षमा करें। ठीक है, मुझे जाना पड़ेगा, मेरा गांव मुझे बुला रहा है, मैं उसका ऋणी हूँ, मुझे उसकी मदद मदद करना ही पड़ेगा, और आपने मुझे मुसीबत के समय मदद की, शरण दी, यह मैं कभी नहीं भूलूंगा। अच्छा सेठ जी मुझे क्षमा करें, मैं चलता हूँ। ये कह के वहाँ से वो निकल जाता है। रति बोलता है जैसी आपकी मर्जी, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। ठीक है, ये आठवां दृश्य था, खत्म हो गया। ठीक है, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। चलिए, thank you.